नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्रि में कन्या पूजन का अति महत्व है। कन्या पूजन की सबसे आसान विधि क्या है, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि आखिर क्यों की जाती है कन्या पूजन, नवरात्र में किस दिन करनी है आपको कन्या पूजन, कन्याओं की क्या उम्र होनी चाहिए और कन्या पूजन की सबसे आसान विधि क्या है। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि किस उम्र की कन्याओं का पूजन करने से क्या फल मिलता है। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर क्यों की जाती है कन्या पूजन। नवरात्र के इन नौ दिनों में भक्तजन मां के नौ रूपों की पूजा करते हैं और अष्टमी और नवमी के दिन कन्याओं की पूजा करके इसका उद्यापन करते हैं। माना जाता है कि इन कन्याओं को देवियों की तरह आदर सत्कार और भोज से मां दुर्गा प्रसन्न हो जाती है और अपने भक्तों को सुख समृद्धि का वरदान देती है। नौ कन्याओं को नौ देवियों के प्रतिबिंब के रूप में पूजने के बाद ही भक्त का नवरात्र का व्रत पूरा होता है। हम जानते हैं कि आखिर नवरात्रि में कन्या पूजन किस दिन की जाती है। देखिए, अष्टमी और नवमी के दिन कन्याओं की पूजा किया जाता है, लेकिन अष्टमी के दिन कन्या पूजन श्रेष्ठ माना जाता है। तो ये कोशिश करें कि कन्या पूजन आप अष्टमी को ही करें। कन्या पूजन में क्या कन्याओं की उम्र होनी चाहिए? देखिए, कन्याओं की आयु दो साल से ऊपर तथा दस साल तक होनी चाहिए और इनकी संख्या कम से कम नौ होनी चाहिए। अगर नौ से ज़्यादा कन्या भोज पर आ रही है तो इसमें कोई समस्या नहीं है। इसके साथ ही नौ कन्याओं के साथ एक बालक जरूर बिठाए, तब जाकर आपकी कन्या पूजन पूरी होगी। इसके साथ हम चर्चा करते हैं कि आखिर क्या है कन्या पूजन की सबसे आसान विधि। देखिए, कन्या भोज और पूजन के लिए कन्याओं को एक दिन पहले ही आमंत्रित कर दिया जाता है। कन्या पूजन के दिन इधर उधर से कन्याओं को पकड़ करके लाना सही नहीं होता है। गृह प्रवेश पर कन्याओं का पूरे परिवार के साथ पुष्प वर्षा से स्वागत करें और नव दुर्गा के सभी नौ नामों का जयकार करें। इसके साथ साथ कन्या पूजन में इन कन्याओं को आरामदायक और स्वच्छ जगह बिठाकर सभी के पैरों को दूध से भरे थाल या थाली में रखकर अपने हाथों से उनके पैर धोने चाहिए और पैर छूकर आशीष लेना चाहिए। उसके बाद माथे पर अक्षत, फूल और कुमकुम लगाना चाहिए। फिर माँ भगवती का ध्यान करके इन देवी रूपी कन्याओं को इच्छानुसार भोजन कराएं। भोजन के बाद कन्याओं को अपने सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा उपहार दे और उनके पुनः पैर छूकर आशीष ले, फिर उनको विदा करें। अब हम बताते हैं कि आखिर किस उम्र की कन्याओं का पूजन करने से क्या आपको फल मिलता है। देखिए, नवरात्र में सभी तिथियों को एक एक और अष्टमी या नवमी को नौ कन्याओं की पूजा की जाती है।
दो वर्ष की कन्या को हम बोलते हैं कुमारी। इनके पूजन से दुख और दरिद्रता का नाश होता है। तीन वर्ष की कन्या को बोलते हैं त्रिमूर्ति और इनका पूजन करने से धन धान की प्राप्ति होती है और परिवार में सुख संपत्ति आती है। आपको सुख और समृद्धि की भी प्राप्ति होगी। चार वर्ष की कन्या को बोलते हैं कल्याणी। इनकी पूजा से परिवार का कल्याण होता है। इसके साथ साथ पांच वर्ष की कन्या रोहिणी कहलाती है। रोहिणी को पूजने से व्यक्ति रोग मुक्त हो जाता है। छह वर्ष की कन्या को बोलते हैं कालिका और कालिका रूप से विद्या, विजय, राजयोग की प्राप्ति होती है। सात वर्ष की कन्या का रूप है चंडिका। चंडिका रूप का पूजन करने से ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ हम बताते हैं कि आठ वर्ष की कन्या पूजन से क्या आपको लाभ मिलता है। आठ वर्ष की कन्या शांभवी कहलाती है। इनका पूजन करने से वाद विवाद में विजय प्राप्त होती है। नौ वर्ष की कन्या दुर्गा कहलाती है। इनका पूजन करने से शत्रुओं का नाश होता है तथा असाध्य कार्य पूर्ण होने लगते हैं। दस वर्ष की कन्या सुभद्रा कहलाती है और सुभद्रा अपने भक्तों के सारे मनोरथ पूर्ण कर देती है। तो मैंने आज आपको बताया कि कन्या पूजन की क्या है खास विधि, कन्या पूजन में कन्याओं की क्या होनी चाहिए उम्र और किस उम्र की कन्याओं की पूजा करने से क्या आपको फल मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी कन्या पूजन के महत्व को समझ सके। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।